हूँ कि आखिर यह कैसे संभव है कि किसी देश की अर्थव्यवस्था लगातार बर्बाद हो रही हो, वहाँ के सारे उद्योग बर्बाद हो रहे हो, नौकरियाँ बर्बाद हो रही हो और सिर्फ और सिर्फ दो ही लोग तरक्की पर तरक्की पर, तरक्की की राह पर आगे बढ़ते रहे हों, उनका कारोबार देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक फैल फैल रहा हो। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Gs4 news और मैं हूँ मनीष। साथियों, वीडियो को शुरू करेंगे और बहुत ही अच्छी अच्छी बात और बहुत ही जरूरी जरूरी बातों पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले एक सवाल मैं आज आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि आखिर यह कैसे संभव है कि किसी देश की अर्थव्यवस्था लगातार बर्बाद हो रही हो, वहां के सारे उद्योग बर्बाद हो रहे हो, नौकरियां बर्बाद हो रही हो और सिर्फ और सिर्फ दो ही लोग तरक्की पर तरक्की पर तरक्की की राह पर आगे बढ़ते रहे हों, उनका कारोबार देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक फैल फैल रहा हो और दूसरी ओर पूरा देश का अर्थव्यवस्था चौपट हो रहा हो, पूरा देश का उद्योग व्यवस्था चौपट हो रहा हो। आखिर यह कैसे संभव है? साथियों, इस बात को हम पूरे सिलसिलेवार तरीके से बना बताएँगे और लगातार आप इस वीडियो को देखिए और समझने की कोशिश करिए। साथियों, आपका वह दिन याद है जब देश के तमाम अखबारों के पहले पन्ने पर, पूरे पन्ने पर एक बहुत बड़ा विज्ञापन आता था और यह विज्ञापन लगातार कई दिनों तक आता था और जिसका शुरुआत हुआ था 5 दिसंबर 2016 से। जी हाँ साथियों, 5 दिसंबर 2016 में जब यह ऐलान किया गया था कि रिलायंस अब जियो लेके आ रहा है, तो देश के तमाम अखबारों पर एक विज्ञापन छपा था जियो का और उसके ब्रांड एम्बेसडर थे भारतीय प्रधानमंत्री, भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी। और एक बात मैं याद कराऊंगा कि 2014 में जब प्रधानमंत्री जी मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री बनकर दिल्ली आ रहे थे तो वो इंडियन एयर इंडिया से नहीं आए थे, वो सरकारी विमान से नहीं आए थे, वो आए थे अडानी के प्राइवेट जेट से। और उसके बाद फिर मैं आपको एक और घटना याद दिलाना चाहूंगा कि पीएम बनने के बाद, प्रधानमंत्री बनने के बाद माननीय नरेंद्र मोदी जी, मोदी जी जो पहली प्राइवेट फंक्शन में गए, वो कौन सा फंक्शन था और वो कौन सा दिन था? दिन था 30 अक्टूबर 2014 को मुंबई में रिलायंस फाउंडेशन, रिलायंस फाउंडेशन हॉस्पिटल का उद्घाटन हो रहा था और माननीय प्रधानमंत्री जी वहां उद्घाटनकर्ता के रूप में पहुंचे थे। और उसी कार्यक्रम में माननीय मुकेश अंबानी जी की पत्नी नीता अंबानी जी ने प्रधानमंत्री के कंधे पर हाथ रख दिया था, जिसका कि तस्वीर, और यह जो तस्वीर जो कि नीता अंबानी जी ने प्रधानमंत्री के कंधे पर हाथ रखा था, उस वह तस्वीर काफी वायरल हुआ था और उस तस्वीर को टाइम मैगजीन ने भी छापा था।
अब समझिए ये कि हम लोगों ने प्रधानमंत्री चुना है या प्रचार मंत्री। अब एक और सवाल मैं यहाँ पे पूछना चाहूँगा कि आखिर वो ऐसा कौन सा कारण है कि किसानों के इतने विरोध के बावजूद ये तीन नए कानून वापस नहीं हो रहे हैं? साथियों, आज के समय में प्रधानमंत्री जी जो हैं, माननीय प्रधानमंत्री और पूरा सरकार कॉरपोरेट और किसान के बीच में फंस चुका है और किसानों ने किसानों ने सरकार की दुखती रग पर हाथ रख दिया है और सरकार के पास कोई विकल्प नहीं है कि आखिर करे तो करे क्या। अगर किसान बिल वापस लेते हैं तो उद्योगपति मित्र उनके दुखी होते हैं, अगर और अगर नहीं ला, नहीं लागू करते हैं, अगर नहीं वापस लेते हैं, लगातार इस कानून को बनाए रखते हैं, तो पूरे देश में किसान आंदोलन लगातार तेजी से बढ़ते जा रहा है। और अब समस्या और विकराल हो गई है जब किसानों ने यह खुले तौर पर कह दिया गया कह दिया है कि अंबानी और अडानी का बाइकॉट किया जाएगा और जियो का नाम लेके कहा गया कि जियो का बाइकॉट किया जाएगा। इससे होगा क्या साथियों, यह जो किसान आंदोलन है ये कुछ व्हाट्सएप से पैदा हुए नारंगी संतरों की अगर छोड़ दे तो समस्त पूरा देश इस इस आंदोलन से प्रभावित हो रहा है और आने वाले समय में पूरा विश्व इस किसान आंदोलन से प्रभावित होने वाला है। आखिर कैसे, यह समझने का प्रयास करिए। जब किसानों ने यह तय कर लिया है कि अंबानी और अडानी का बायकॉट करना है, क्योंकि किसान यह समझ चुके हैं कि प्रधानमंत्री जी उन्हीं के बहकावे में आकर या उनको फायदा पहुँचाने के लिए ही, अपने उद्योगपति कॉरपोरेट मित्रों को फायदा पहुँचाने के लिए ही ऐसे कानून बना रहे हैं। इसी वजह से किसानों ने यह घोषणा कर दिया है कि अंबानी और अडानी का बायकॉट करेंगे। अब इसका असर पूरे विश्व पर कैसे पड़ेगा यह समझिए। देखिए, अंबानी और अडानी का जो पैसा है वह भारत ही नहीं, भारत के बाहर कई सारी विदेशी कंपनियों में भी इन्वेस्टमेंट हुआ है। अब जब भारत के लोग या यूँ कहें कि किसान किसा, किसान जो हैं वो अंबानी और अडानी का बाइकॉट करेंगे तो जाहिर सी बात है कि यह आंदोलन जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है और लोगों को समझ में आ रहा है, भारत देश का बहुत बड़ा हिस्सा, यूँ कहें कि सारा मिडिल क्लास इसमें इन्वॉल्व होने जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो नया बिल आया है उसमें स्टोरेज की जो सीमा समाप्त की गई है, यानी आवश्यक वस्तुओं की सूची से भंडारण की जो सीमा है उसको समाप्त कर लिया गया है। इससे उद्योगपति किसानों से औने पौने दाम में सामान खरीदेंगे, अनाज खरीदेंगे और उसको स्टोरेज करके रखेंगे और फिर उसको मार्केट में कमी होने के बाद अधिक कीमत हो जाएगा। जब कीमत बढ़ जाएगा तब उसको मार्केट में उतारेंगे। तो इससे क्या होगा कि महँगाई बहुत ज्यादा हो जाएगी और मध्यम वर्ग भी प्रभावित होगा।
अब जब बाइकॉट कर रहे हैं किसान, किसानों ने बाइकॉट का खुलेआम खुलेआम जो है घोषणा कर दिया है, अगर यह आंदोलन बढ़ता है तो सोच के देखिए कि क्या असर इसका नहीं पड़ेगा विश्व पर, पूरा अर्थव्यवस्था प्रभावित होगा। उम्मीद करता हूं कि सरकार को यह बात समझ में आना चाहिए और इस पर जल्द ही कार्रवाई करनी चाहिए। इसी तरीके के आम जन के मुद्दों को देखने के लिए लगातार बने रहे Gs4 news के साथ। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।